Hello my dear friends, तो इस सेशन में हम जानेंगे कि कैसे हम फॉर्म फिलिंग कर सकते हैं और क्या वो गलतियां हैं जो हमें नहीं दोहरानी है। और चलिए देखो, इसमें एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं, जिन्होंने पहले फॉर्म HSSC का किसी भी फॉर्म को अगर आपने फिल किया है तो पहले फॉर्म फिल कर रखा है तो आपको डायरेक्ट लॉगिन पासवर्ड यहाँ पे अप्लाई करना है। और अगर जिन्होंने पहले अप्लाई नहीं कर रखा है उनके लिए है रजिस्टर। तो जो नए यूजर हैं उनके लिए अगर मैं बात करूं आपसे तो आप यहां से स्टार्ट करेंगे, रजिस्टर पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट आपका दिखेगा सर, नेक्स्ट दिखेगा आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस। तो यहां पे आपको कंटिन्यू टू रजिस्टर पे क्लिक करना है, ये सेकंड स्टेप। थर्ड स्टेप की बात की जाए, आपको इस तरीके से इंस्ट्रक्शन देनी है, इनमें कोई स्पेशल नहीं है, जो जर्नल आपकी इंस्ट्रक्शन रहती वही है। और इंस्ट्रक्शन से जस्ट नीचे आपका ऑप्शन आ रहा होगा प्रोसीड, ये आपका नेक्स्ट स्टेप रहेगा। नेक्स्ट स्टेप के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना, टिक करना है, फिर उसके बाद I agree पे क्लिक करना है। इतना करने के बाद नेक्स्ट आपके पास आपकी जो पर्सनल डिटेल्स हैं वो आ जाएगा। जैसे यहाँ पे आप अपना नाम, नाम आपको वो फिल करना है जो आपकी क्लास टेंथ की मार्कशीट में है। एक चीज तो ये ध्यान रखना है। दूसरा, जब लास्ट में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस समय भी आपके पास ये रिसिप्ट होनी चाहिए, आपके पास ये जो प्रिंटेड फॉर्म में ये डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए और कलर प्रिंट आपको करवाना, ये ध्यान रहे। आपके पास जेंडर में मेल फीमेल ये आप फिल कर लीजिए, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और ये सारा लास्ट में आपके पास डिटेल फिल करने के बाद रजिस्टर करे पे आप क्लिक करेंगे। आगे आपको दिखाई ये जो आपके जो जो डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं, आधार कार्ड आपका, डोमोसाइल, और कोशिश कीजिए कि डोमोसाइल बहुत ज़्यादा पुराना ना हो, अगर बहुत ज़्यादा पुराना है तो उसे आप अपडेट करवा लें। कास्ट सर्टिफिकेट ये भी ज़्यादा पुराना ना हो, मोर देन वन ईयर का तो बिल्कुल भी ना हो। फिर आपके जो सिग्नेचर है वो आप ध्यान रखिए कि ज़्यादा ये स्टाइलिश के चक्कर में ना रहे, जो आप रेगुलर सिग्नेचर कर रहे हैं वही आपका रहे। पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपका हो, पीछे का बैकग्राउंड आपको जो रखना है उस बैकग्राउंड में ये हो कि आपका यूनिफॉर्म, यानी कि किसी फोटोग्राफर से खिंचवा रखा हो आपने फोटो, ऐसा ना हो कि सेल्फी का आप यहाँ पे अपलोड करें, वो फिर दिक्कत हो जाएगी आपको। उसके बाद जिनका एक्सपीरियंस है वो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे और जो आपकी क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट है, और इसमें कोशिश करें आपके पास जितनी भी हायर क्वालिफिकेशन है सारे आप यहाँ अपलोड कर दें। और जो आपकी डेट ऑफ एडवर्टाइजमेंट थी वो 21 तारीख थी, 23 फेब से आपकी फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुकी है और ये फॉर्म फिलिंग चलेगी आपकी 15 मार्च तक।
ठीक है। और इस फॉर्म फिलिंग को स्टार्ट करने के लिए जो आपको एक लिंक चाहिए कि कहां से सर फॉर्म फिलिंग करें, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल रहा है। डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल रहा है, उस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपका जो सबसे पहला इंटरफेस खुलेगा वो ये रहेगा, कंटिन्यू टू रजिस्ट्रेशन। नेक्स्ट आपके पास प्रोसीड, नेक्स्ट आपके पास I agree, next आपकी पर्सनल डिटेल, फिर ये आपके पास डॉक्यूमेंट अपलोड, और फिर उसके बाद आपका पेमेंट का रहेगा। तो पेमेंट काफ़ी कम रखी है इस बार इन्होंने, एस्टेट के कंपैरिजन में काफ़ी कम है। और जो आपके पास बात करें कि डिपेंडेंट ऑफ ईएसएम या फिर आपके पास एससी एसटी के लिए, इनके लिए जो है आपका फीमेल के लिए तो ये मे बी आपके पास कितना रखा गया 18, ये 35, ये 75, कुछ ऐसी कैटेगरी जिनमें आपको फी पे नहीं करनी है। बस ये आपका कंप्लीट प्रोसीजर था। अब इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप फॉर्म फिलिंग करवाएं तो उसका कलर प्रिंट निकलवा लें, और ये कलर प्रिंट आपको टिल सिलेक्शन संभाल के रखना है। ये चीज आपके माइंड में एकदम से क्लियर हो, ठीक है। बैकग्राउंड जो फोटो का बैकग्राउंड है वो एक बार इंस्ट्रक्शन भी आप देख लें, और वैसे आपका जो नॉर्मल बैकग्राउंड है उसमें कोई बहुत ज़्यादा इशू नहीं है, वो आप याद ये रखें। होना चाहिए प्लेन बैकग्राउंड, वो ब्लू भी हो या कोई और कलर भी हो चलेगा, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो ये था आपका कि किस तरीके से आपको पूरा प्रोसीजर फॉलो करना है इस पे। और अगर आप पहले से ही रजिस्टर कर चुके हैं तो उसमें जब आप लॉगिन करेंगे तो आपकी सारी डिटेल्स यहाँ पे आई जाएंगी, जो भी आपके डॉक्यूमेंट हैं या और सारी जो डिटेल्स हैं वो सारी इसमें आई जाएंगी, ठीक है। वहाँ पे सिर्फ आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी कि किस कैटेगरी के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, तो वो चीज़ें। अब कैटेगरी नंबर की अगर मैं बात करूँ तो आपके पास कैटेगरी नंबर है आपका यहाँ से, या एडवर्टाइजमेंट नंबर आपके पास है 022023, ये आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर है, ठीक है। ये एडवर्टाइज नंबर भी ध्यान रखें क्योंकि जो भी अपडेट आएगी आप एडवर्टाइजमेंट नंबर से ही पूरा अपडेट रख सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। बाकी अगर आपका कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर लें, और इससे आगे की इस तरीके की ढेर सारी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much.